हिंदू धर्म में अशुभ माने जाने वाले राहु काल में अपनी उम्मीदवारी का पर्चा दाखिल कर चौथी बार विधायक बने सतीश जारकीहोली ने भगवान गौतम बुद्ध, महात्मा बसवेश्वर और भारतीय संविधान के शिल्पकार डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का स्मरण कर और अभिवादन कर कर्नाटक कैबिनेट के मंत्री पद की शपथ ग्रहण की। बेलगांव जिले की 18 सीटों में 11 सीटें कांग्रेस को मिली है। इसमें यमकनमर्डी विधानसभा क्षेत्र के विधायक तथा कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस के कार्याध्यक्ष सतीश जारकीहोली को मुख्यमंत्री के पद ग्रहण समारोह में ही कैबिनेट मंत्री बनने का सम्मान प्राप्त हुआ है और शायद जिले के पालक मंत्री भी उन्हीं को बनाया जाएगा। जिस समय सामाजिक कार्यकर्ता सामाजिक अंधविश्वास को दूर करने में लगे हैं, उसी समय कई ऐसे नेता हैं जो ढोंगी बाबा के चरणों में पड़े हुए दिखाई देते हैं। लेकिन सतीश जारकीहोली ने अपनी कृति से अपने आप को एक अपवाद के रूप में प्रस्तुत किया है। सतीश जारकीहोली अंधश्रद्धा निर्मूलन आंदोलन के कार्यकर्ता के रूप में सर्वदूर कर्नाटक में परिचित है और मानव बंधुत्व वेदी के नामक सामाजिक संस्था के संस्थापक भी है। एक भयमुक्त समाज के निर्माण के लिए वे प्रतिवर्ष डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर महाप्रयाण दिवस का कार्यक्रम स्मशान भूमि में आयोजित करते हैं। बारहवीं तक शिक्षा हासिल करने वाले मंत्री सतीश जारकीहोली पहले सेक्युलर जनता दल के प्रमुख कार्यकर्ता थे और जनता दल की ही सीट पर दो बार विधान परिषद में सदस्य बने। 2008 के परिसीमन में जब यमकनमर्डी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र अस्तित्व में आया तो शेड्यूल ट्राइब्स के लिए आरक्षित इस निर्वाचन क्षेत्र से वे चार बार विधायक चुने गए। पिछले चुनाव में तो उन्होंने किसी भी गांव में न कोई संपर्क किया और न कोई प्रचार, तब भी विधायक चुने गए। अब से पहले विधायक सतीश जारकीहोली उत्पाद तथा लघु उद्योग विभाग के मंत्री तथा बेलगांव के पालक मंत्री भी रहे हैं। मंत्री सतीश जारकीहोली के तीनों सगे भाई पूर्व मंत्री रमेश गोकाक से तो भालचंद्र आर भावी से विधायक है और लखन विधान परिषद के सदस्य है। ये तीनों बीजेपी में है और मंत्री सतीश जारकीहोली कांग्रेस में है।